हेलो दोस्तों, bloody Sunday यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज फिर मैं आप सभी के लिए भूतों की कुछ और सच्ची डरावनी कहानियाँ लेकर आ गया हूँ। तो अगर आपको सच्ची डरावनी कहानियाँ सुनना पसंद है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अपनी आज की कहानियों की ओर और, डर को बेहद करीब से देखते हैं। मेरा नाम केशव है। ये मेरे परिवार के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात तकरीबन ढाई साल पहले की है। उन दिनों मेरे बाबूजी साइकिल रिक्शा चलाते थे और वही हम सबका रोजी रोटी का साधन भी था। खैर, उस रात बाबूजी अपना साइकिल रिक्शा चलाते हुए रामनगर चौराहा के पास आकर अपना रिक्शा वहीं खड़ा किए। उस वक्त रात के आठ सवा आठ बजे का वक्त हो रहा था। चौराहे पर रिक्शा लगाए हुए बाबूजी को काफ़ी देर हो गई थी, मगर अभी तक उन्हें एक भी सवारी मिली नहीं थी। तो रिक्शे पर बैठे बैठे ही बाबूजी ने अपनी जेब से एक बीड़ी निकाली और बीड़ी पीने लगे। बाबूजी बीड़ी पी ही रहे थे कि तभी उन्होंने देखा कि रास्ते के दूसरी तरफ एक आदमी हाथ में एक बड़ा सा बैग लेकर खड़ा था। उस वक्त वैसे तो काफ़ी अंधेरा था, मगर रास्ते की रोड लाइट की चमकती रोशनी में बाबूजी ने देखा कि वो आदमी काफ़ी परेशान लग रहा था। साथ ही उस आदमी को बार बार पसीना भी आ रहा था, क्योंकि वो बार बार रुमाल से अपने चेहरे को पोंछ रहा था। उस आदमी को देखते देखते ही पता नहीं बाबूजी को क्या सूझा कि वो रिक्शे से उतरकर उस आदमी के पास चले गए और उससे पूछने लगे कि क्या बात है भाई साहब, आप बहुत परेशान लग रहे हो। बाबूजी के इतना पूछने पर पहले तो उस आदमी ने बाबूजी को ऊपर से नीचे तक ध्यान से देखा, जिसके बाद उस आदमी ने बाबूजी से कहा कि दादा, वो क्या है कि मैं इस शहर में बिल्कुल नया हूँ और काम की तलाश में ही मैं आज इस शहर में आया था, मगर आज काफ़ी तलाशने पर भी मुझे कोई काम नहीं मिला और मेरे पास जो पैसे थे वो भी ट्रेन में चोरी हो गए हैं। अब इस नए शहर में ना तो मेरे पास कोई रहने का ठिकाना है और ना ही पैसे हैं कि मैं वापस अपने गांव लौट सकूं। और इतना कहकर ही वो आदमी ज़ोर ज़ोर से रोने बिलखने लगा। उस अजनबी आदमी को रोता बिलखता देखकर बाबूजी का दिल भर आया और उन्होंने उस आदमी से कहा कि इस शहर में कोई काम मिलने तक अगर वो चाहे तो बाबूजी के साथ उनके घर पर रह सकता है। दोस्तों, मेरे बाबूजी बहुत नेक दिल इंसान हैं।
मगर शायद उन्हें पता नहीं था कि इस दुनिया में ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो हमारे जीवन में आती तो हमारी मर्ज़ी से हैं, मगर जाती अपनी मर्ज़ी से हैं। उस रात मेरे बाबूजी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। बाबूजी के पूछने पर वो आदमी बहुत खुश हो गया और बाबूजी को शुक्रिया कहते हुए वो शहर में काम मिलने तक बाबूजी के घर पर रहने के लिए तैयार हो गया। अब तक रात काफ़ी हो चुकी थी तो बाबूजी ने उस आदमी को अपने रिक्शे में पीछे बैठा लिया और वो घर के लिए निकल पड़े। रात के लगभग साढ़े दस बजे तक बाबूजी घर पहुँचे और उस आदमी के साथ बाबूजी घर के अंदर दाखिल हुए। अब तक मैं और मेरी बहन अपने कमरे में सो चुके थे। घर पर सिर्फ मेरी माँ जग रही थी। उस अजनबी को देखकर माँ ने बाबूजी से उसके बारे में पूछा तो बाबूजी ने मेरी माँ को पूरी बात बताई और कहा कि जब तक इसे शहर में कोई काम धंधा नहीं मिल जाता तब तक ये अपने घर पर ही रहेगा। अब बाबूजी के फैसले पर माँ कुछ कह नहीं सकती थी तो उन्होंने फिर कुछ नहीं कहा और फिर बाबूजी के कहने पर माँ ने बाबूजी और उस आदमी के लिए खाना लगाया और फिर खाना पीना करने के बाद बाबूजी ने उस आदमी को रहने के लिए घर के सेकंड फ्लोर का एक कमरा दे दिया। इसके बाद एक दो दिन तक तो सब कुछ नॉर्मल रहा। वो आदमी दिन भर घर से बाहर रहता और रात होते ही घर आके खाना खाकर अपने कमरे में चला जाता। मगर उस आदमी की हरकतें काफ़ी अजीब होती थी। वो काफ़ी अजीब ढंग से चलता था और उसकी आंखें हमेशा गुस्से से लाल सुर्ख रहती थी। साथ ही उस आदमी में से एक अजीब सी गंध आती थी, ठीक वैसी जैसी किसी मरे हुए मुर्दे के शरीर में से आती है। खैर, ये सिलसिला यूं ही कई दिनों तक चलता रहा और बीते इन दिनों में बाबूजी ने कई मर्तबा उस आदमी से पूछा कि उसे कोई काम मिला या नहीं, मगर हर बार उसका एक ही जवाब रहता कि अभी तक उसे कोई काम नहीं मिला है। अब बाबूजी भी दबी जुबान कहने लगे थे कि उन्होंने एक कैसी मुसीबत अपने सर ले ली है। और फिर एक रात जब हम सब घर पर सो रहे थे तब एकाएक घर के सेकंड फ्लोर से अजीबोगरीब आवाज़ें आने लगी। वो आवाज़ें इतनी डरावनी थी कि मेरा और मेरी बहन का डर के मारे बुरा हाल हो गया था। घर पर सभी लोग जाग चुके थे और फिर हम सब बाबूजी के पीछे पीछे घर के जीने से सेकंड फ्लोर पर गए। और जब हम घर के सेकंड फ्लोर पर उस आदमी के कमरे में गए तो वहाँ हम सबने जो देखा वो देखकर हमारी आंखें फटी की फटी रह गई। वो आदमी कमरे के आखिरी कोने पर ज़मीन पर खून से लथपथ पड़ा हुआ था।
वो अपने ही शरीर के मांस को नोच नोच कर चबा रहा था। वो खौफनाक मंजर देखकर मैं और मेरी बहन खौफ से चीख पड़े। हमारी चीखें सुनकर उस दरिंदे की नज़र हम पर पड़ी और तभी अचानक से घर की सारी लाइट्स बंद हो गई और चारों तरफ घना अंधेरा फैल गया। डर के मारे हम सब एक दूसरे को कसकर पकड़ रखे थे। अंधेरे में ही जैसे तैसे करके हम जीने के पास पहुंचे और जल्दी से घर से बाहर भागने के लिए जीने से नीचे वाले फ्लोर की तरफ भागे, लेकिन तभी हमें हमारे बाबूजी की दर्द भरी चीखें सुनाई दी और तभी मेरी माँ ने उनके फ़ोन की फ्लैशलाइट चालू कर दी और तब फ़ोन की रोशनी पर हमने जो देखा वो देखकर हमारा दिल खौफ से दहल गया और हमारे रोंगटे खड़े हो गए। फ़ोन की हल्की रोशनी में हमने हमारे बाबूजी का कटा हुआ सर हमारे पैरों के नीचे पड़ा हुआ देखा और हमसे कुछ ही कदम की दूरी पर वो मुर्दा हमारे बाबूजी के धड़ के मांस के लोथड़ों को चबा चबा कर खा रहा था। उस मुर्दे के पूरे शरीर पर काले और लंबे बाल निकले हुए थे और उसका पूरा चेहरा खून से सना हुआ था। वो खौफनाक मंजर देखना ही था कि डर के मारे मेरी माँ के हाथ से फ़ोन छूटकर नीचे गिर गया और जीने पर फिसलते हुए घर के निचले हिस्से में चला गया। साथ ही हम सब भी चीखते चिल्लाते हुए पूरी जान लगाकर वहां से भागे और तब तक नहीं रुके जब तक कि हम घर से बाहर नहीं निकल आए। घर के बाहर रास्ते के दूसरी ओर खंभे पर लगा हुआ एक पीली रोशनी वाला बल्ब जल रहा था। उसी बल्ब की हल्की रोशनी में मैंने देखा कि घर के बाहर सिर्फ मैं और मेरी माँ ही आ पाए थे। मेरी छोटी बहन हमारे साथ नहीं थी। वो देखना ही था कि माँ जोर जोर से सर पीट पीट कर रोने गिड़गिड़ाने लगी और तभी घर से मेरी बहन की चीखने और रोने बिलखने की आवाज़ें आने लगी और तभी हमने देखा कि उस मुर्दे से खुद की जान को बचाते हुए मेरी बहन घर की छत पर आ गई और छत से ही चीख चीख कर हमें उसकी मदद के लिए बुलाने लगी। वो देखकर मैं अपनी जान की परवाह किए बगैर दोबारा घर के अंदर मेरी बहन की जान बचाने के लिए भागा, लेकिन तभी अगले ही पल वो मुर्दा घर की छत पर आ गया और तब उस मुर्दे को अपने बेहद करीब देखकर मेरी बहन इतनी खौफजदा हो गई कि वो कुछ सोच समझ ना सकी और अपनी जान बचाने के लिए घर की दूसरी मंजिला छत से नीचे कूद गई और नीचे गिरते ही मेरी बहन का सर फट गया और वहीं तड़प कर उसकी मौत हो गई।
वो देखकर मैं और मेरी माँ सर पीट पीट कर रोने बिलखने लगे, लेकिन तभी वो मुर्दा लाश हमारा पीछा करते हुए घर से बाहर आ गई। वो देखकर मैं और माँ पूरी जान लगाकर वहाँ से भागे और रास्ते पर आगे भागते हुए हमें हमारे पीछे आते हुए उस मुर्दे के कदमों की आहट साफ साफ सुनाई दे रही थी। मगर खुशकिस्मती से हमारे घर के कुछ ही दूरी पर एक हनुमान मंदिर था। भागते हुए मैं और मेरी माँ उसी हनुमान मंदिर के अंदर चले गए और मंदिर के अंदर जाकर हमने मंदिर का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। वो मुर्दा मंदिर के बाहर ही चक्कर काट रहा था, लेकिन वो मंदिर के अंदर क्या, मंदिर के करीब भी नहीं आ पा रहा था। मैंने और माँ ने जैसे तैसे वो पूरी रात मंदिर के अंदर बिताई और सुबह होते ही मंदिर के पुजारी जी मंदिर के अंदर आए और वो हमें देखते ही पहचान गए और वो हमसे बोले कि क्या बात है, तुम दोनों बहुत परेशान दिख रहे हो। पुजारी जी के पूछने पर माँ ने उन्हें सारी बात बताई। मेरी माँ की बातें सुनने के बाद मंदिर के पुजारी ने कुछ मंत्र पढ़ने के बाद मेरे और मेरी माँ के हाथ में दो लाल धागे बांधे और फिर पुजारी जी बोले कि ये धागे रक्षा कवच की तरह उस मुर्दे की रूह से तुम्हारी रक्षा करेंगे। और फिर आगे पुजारी जी ने हमसे कहा कि इस रूह ने आपके घर पर कब्जा कर लिया है। दिन भर तो ये रूह अपनी कब्र पर दफन रहेगी, लेकिन रात होते ही ये वापस आपके घर पर लौट आएगी। इसीलिए दिन में ही हमें आपके घर पर एक प्रेत मुक्ति यज्ञ करना होगा, जिसके पूरे होने के बाद आपका घर एक रक्षा कवच की तरह इन बुरी शक्तियों से महफूज हो जाएगा। लेकिन याद रहे, हमें ये यज्ञ आज का सूरज ढलने से पहले ही पूरा करना होगा, वरना फिर उस रूह को आपके घर से दूर करना बेहद मुश्किल हो जाएगा। पुजारी जी की बातें सुनकर हमने उनसे जल्द से जल्द उस यज्ञ को शुरू करने के लिए कहा और तब पुजारी जी ने कहा कि उस यज्ञ को करने से पहले हमें आपके घर को पूरी तरह से शुद्ध करना पड़ेगा और उसके लिए सबसे पहले आपके बाबूजी और आपकी बेटी का अंतिम संस्कार करना होगा। दोस्तों, पुजारी जी के कहे अनुसार हमने बाबूजी और मेरी बहन का अंतिम संस्कार किया और फिर इसके बाद पुजारी जी की सहायता से हमने हमारे घर पर प्रेत मुक्ति यज्ञ किया और खुशकिस्मती से ये सब कुछ रात होने से पहले ही हो गया। जिसके बाद पुजारी जी ने कहा कि अब आप दोनों उस रूह के साय से मुक्त हो और अब वो रूह चाहकर भी आपके घर में प्रवेश नहीं कर सकती है। पुजारी जी की बात सुनकर मेरे और मेरी माँ की जान में जान आ गई और हमने पुजारी जी से हमारी मदद के लिए धन्यवाद कहा। दोस्तों, आज इस घटना को हुए ढाई साल बीत चुके हैं, मगर खुशकिस्मती से बीते इन सालों में फिर कभी हमारा सामना इन बुरी बलाओं से नहीं हुआ और आज हम एक नए घर पर शिफ्ट हो चुके हैं और खुशी-खुशी अपना जीवन जी रहे हैं। तो दोस्तों, ये थी मेरे परिवार के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। मेरा नाम नितिन वाघेला है। ये पहली कहानी जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये मेरे दूर के मामा जी के साथ घटी है। ये सन उन्नीस सौ चौरानवे के आसपास की घटना है। तब मेरे मामा जी की उम्र 35 से 40 साल के बीच की थी। उस दिन मेरे मामा जी किसी ज़रूरी काम से मदनपुर गांव जा रहे थे, जो कि मेरे मामा के गांव से लगभग 8 किलोमीटर दूर था। उन दिनों गर्मियों के दिन थे और मामा जी साइकिल से ही मदनपुर गांव के लिए निकले थे। रास्ते पर जल्दी जल्दी साइकिल चलाते हुए मामा अब तक काफ़ी रास्ता पार कर चुके थे। अब तक दोपहर के दो बज चुके थे और दोपहर की कड़ी धूप के साथ साथ गर्म लू भी चल रही थी, जिस वजह से मामा को बहुत तेज की प्यास लगी थी। लेकिन मामा अपने साथ पानी लाना भूल गए थे और साथ ही जिस रास्ते पर उस वक्त मामा आगे मदनपुर गांव के लिए बढ़ रहे थे, वो रास्ता पूरा कच्चा था और दोनों तरफ से घने जंगल से घिरा हुआ था, जिस वजह से उस वीराने में कहीं पानी मिलने की उम्मीद तो मामा ने छोड़ ही दी थी। लेकिन फिर जब वो रास्ते पर कुछ दूर और आगे निकले तो वहाँ पर उनकी नज़र एक कुएं पर पड़ी। देखने से वो कुआं बेहद पुराना और राजा महाराजाओं के ज़माने का लग रहा था। साथ ही वो कुआं पूरा घनी जंगल झाड़ियों से घिरा हुआ था। लेकिन मामा इतने प्यासे थे कि उन्होंने ज़्यादा कुछ नहीं सोचा और वो वहीं एक पेड़ के पास अपनी साइकिल को खड़ा किए और झाड़ियों को हाथ से हटाते हुए उस कुएं की तरफ बढ़ने लगे। मेरे मामा जब कुएं के पास पहुंचे तो उन्होंने देखा कि कुआं पूरा पानी से भरा हुआ था, लेकिन उस कुएं के चारों तरफ जंगली घास उगी हुई थी। मगर एक बात थी जो मामा को बहुत अजीब लगी कि इतने वीराने और सुनसान जंगल में भी उस कुएं के पास पानी भरने के लिए एक बड़ा सा रस्सा और एक बाल्टी रखी हुई थी।
और देखने से उस बाल्टी और रस्से की कंडीशन भी बिल्कुल ठीक थी। ऐसा लग रहा था मानो किसी ने कुछ दिन पहले ही वहाँ वो बाल्टी और रस्सा रखा था। खैर, मामा ने इन सब बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और उन्होंने उस बाल्टी को रस्से से बांधकर उस बाल्टी को पानी भरने के लिए कुएं में डाल दिया। और बाल्टी में पानी भरते ही मामा ने जैसे ही उस बाल्टी को बाहर निकालने के लिए रस्से को ऊपर खींचा कि तभी कुएं के अंदर से दो हाथ बाहर निकले और वो उस बाल्टी को कुएं के अंदर खींचने लगे। वो देखकर मेरे मामा डर के मारे जोर से चीखे और उनके हाथ से रस्सा छूटकर कुएं के अंदर चला गया। और तभी मामा को उस कुएं के अंदर से किसी के जोर जोर से हंसने की आवाज़ें सुनाई दी और तभी मामा ने कुएं के अंदर पानी में चमकती दो लाल आंखें देखी और वो देखकर मामा के रोंगटे खड़े हो गए और वो जल्दी से वहां से निकल गए। और फिर जब मामा ने इस बारे में अपने गांव के लोगों को बताया, तब एक आदमी से उन्हें पता चला कि उस कुएं पर कई सालों से एक जल पिशाचिनी का साया है और कई लोगों की उस कुएं में डूबकर मौत हो गई है। बताते हैं कि कई सालों पहले उसी रास्ते से एक औरत अपने घर जा रही थी, लेकिन कुछ दरिंदों की नज़र उस औरत पर थी और उन दरिंदों ने उस औरत का सारा सामान लूट लिया और उस औरत का बलात्कार करके उसे जिंदा ही कुएं में फेंक दिया, जिसके बाद उस औरत की उसी कुएं में डूबकर मौत हो गई। इसके बाद उस औरत की आत्मा ने एक पिशाचिनी का रूप ले लिया और तभी से उस पिशाचिनी का साया उस कुएं में भटकता हुआ देखा जाता है। खैर, खुशकिस्मती से उस दिन मेरे मामा की जान बच गई और इसके बाद फिर कभी वो उस कुएं के आसपास से भी नहीं गुजरे। तो दोस्तों, ये थी मेरे मामा के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। ये दूसरी कहानी जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये मेरे चाचा के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात चार साल पहले की है। उस रात मेरे चाचा अपनी मिठाई की दुकान बंद करके वापस घर लौट रहे थे। वापस घर लौटते हुए चाचा ने दुकान से एक डिब्बा मिठाई भी अपने साथ ले ली थी।
उस वक्त रात के तकरीबन नौ बज रहे थे। अब तक चाचा हमारे घर के काफ़ी करीब पहुंच चुके थे। चाचा से घर की दूरी यही कोई एक आधे किलोमीटर की ही रही होगी। चाचा बाइक चलाते हुए घर की तरफ आगे बढ़ ही रहे थे कि तभी चाचा की नज़र रास्ते के किनारे खड़ी उस औरत पर पड़ी, जो कि हाथ का इशारा करते हुए चाचा को रुकने के लिए कह रही थी। उस औरत ने लाल रंग की साड़ी पहन रखी थी और उसने साड़ी से अपना चेहरा ढक रखा था। उस औरत को देखकर चाचा को लगा कि शायद वो औरत उनके घर के आसपास रहती होगी और शायद उसे चाचा से कोई काम होगा। तो चाचा ने उस औरत के पास पहुंचकर अपनी बाइक रोक दी और चाचा ने उस औरत से पूछा कि जी बहन जी, बताइए क्या बात है। मगर उस औरत ने चाचा की बात का कोई जवाब नहीं दिया और वो किसी जानवर की तरह चाचा को सूंघने लगी। वो देखकर चाचा को कुछ गड़बड़ लगा तो उन्होंने जल्दी से बाइक स्टार्ट की और वो बाइक लेकर आगे बढ़ने ही वाले थे कि तभी वो औरत अपने असली रूप में बदल गई, जो कि इतना भयानक था कि उसे देखकर डर से चाचा की चीख निकल गई। उस डायन की आंखें सफ़ेद थी और अंधेरे में भी चमक रही थी। इससे पहले कि चाचा कुछ कर पाते या वहाँ से किसी तरह से भाग पाते कि तभी उस डायन ने चाचा की गर्दन पकड़ ली और उन्हें उठाकर इतना जोर से ज़मीन पर पटका कि वो दर्द से कराहते हुए वहीं बेहोश हो गए। और फिर जब चाचा को होश आया तब उन्होंने खुद को वहीं रास्ते के किनारे ज़मीन पर बेसुध पड़ा पाया। और फिर चाचा की नज़र अपनी बाइक की तरफ गई तो उन्होंने देखा कि बाइक पर जो मिठाई का झोला टंगा हुआ था वो फटा हुआ था और काफ़ी सारी मिठाई रास्ते पर बिखरी पड़ी थी। खैर, फिर जैसे तैसे चाचा ने खुद को संभाला और वो बाइक लेकर घर पहुंचे। घर पर चाचा की ऐसी बिगड़ी हालत देखकर जब हम सब ने चाचा से पूछा तो उन्होंने हमें पूरी बात बताई और तब चाचा की बात सुनकर मैं और बाकी घर वाले भी सकते में आ गए। और तब मेरी दादी यानी चाचा की माँ ने चाचा को खूब डांटा कि वो रात के वक्त अपने साथ मीठा लेकर क्यों आए थे। दादी के मुताबिक वो डायन का साया उसी मिठाई की वजह से चाचा के पीछे लग गया था। खैर, फिर दादी के कहने पर चाचा ने हनुमान चालीसा का पाठ किया और फिर कभी दोबारा चाचा रात के वक्त सफ़र पर भूल कर भी अपने साथ कोई खाने पीने का सामान लेकर नहीं निकले। तो दोस्तों, ये थी मेरे चाचा के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना।
हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की कहानियाँ आपको कैसी लगी हमें नीचे कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। और अगर आपको ऐसी ही सच्ची डरावनी कहानियाँ सुनना पसंद है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ऐसी ही कई सारी अलग अलग टॉपिक्स की सच्ची डरावनी कहानियाँ सुनने के लिए बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और साथ ही इस वीडियो को लाइक करने के साथ अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे एक और नए एपिसोड में कुछ और सच्ची दिल दहला देने वाली भूतिया कहानियों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए और जहाँ भी हैं मचाते रहिए।